भारत ने दक्षिण अफ्रीका से केप टाउन टेस्ट जीतकर सीरीज एक एक से बराबर कर ली है। पहला टेस्ट भारत पारी से हारा था और इस लिहाज से ये जीत बड़ी है, लेकिन बस डेढ़ दिन में खत्म हो गए इस टेस्ट मैच में पिच खलनायक रही। पहले ही दिन तेईस विकेट गिरे। दक्षिण अफ्रीका पहली पारी में पचपन और दूसरी पारी में एक सौ छिहत्तर रन पर ऑल आउट हो गया। भारत को जीत के लिए उन्यासी रन चाहिए थे, जो भारत ने तीन विकेट खोकर बनाए और भारत की ओर से यशस्वी, शुभमन और कोहली आउट हुए। रोहित शर्मा एक छोर पर टिके रहे। हमारे साथ विमल मोहन इस वक्त जुड़ गए हैं। ये जीत काफ़ी बड़ी बताई जा रही है, जिस तरह से सीरीज अब बराबर कर ली है भारत ने, लेकिन पहला टेस्ट भारत पारी से हारा था। तो विमल, क्या काम किया अब भारत के लिए?
<laughs> देखिए, आपने पहले ही बताया कि पिच ने बहुत बड़ा काम किया, लेकिन क्रेडिट देना होगा टीम इंडिया के गेंदबाजों को, खास करके पहली सीरीज में पहला जो पारी थी उसमें मोहम्मद सिराज ने छह विकेट लिए, दूसरी पारी में बुमराह ने छह विकेट लिए, और जिस तरह की पिच थी उस पर टेस्टिंग कंडीशन था। आप देखिए, भारत जो पूरा क्रिकेट का जो इतिहास है करीब एक सौ छियालीस सैंतालीस साल का, करीब अठारह सौ सतहत्तर में शुरू हुआ था, ये सबसे छोटा टेस्ट कहा जा रहा है। तो अगर ये इस तरह की पिच इंडिया में होती तो कितने सवाल उठते हैं, आप रैंक टर्नर बोलने लगते हैं। सबसे छोटा डेढ़ सौ साल के क्रिकेट के इतिहास में रहा है। बड़ी बात यह रही भारतीय जीत के लिहाज से भी देखें, फाइनल फ्रंटियर कहा जा रहा था साउथ अफ्रीका को, और फाइनल फ्रंटियर का जो फाइनल इम्तिहान है वो इंडिया ने बहुत अच्छे से पास किया, और एक तरह से जो सीरीज में सीरीज जीत के इरादे से हम गए थे वहां, लेकिन कम से कम सीरीज बराबरी हुई, ये बहुत बड़ी बात है नगमा। और टीम के खासकर गेंदबाजों को इनकी तारीफ करनी पड़ेगी, न सिर्फ बुमराह और मोहम्मद सिराज की, बल्कि मुकेश कुमार हैं जो कि यहाँ पे चमके हैं, और इस तरह के जो जो गेंदबाजी ओवरऑल और टीम इंडिया ने जो प्रदर्शन किया है, खासकर जैसे आप बता रही हैं पहले टेस्ट में हार के बाद, तो ये जबरदस्त वापसी है और भारतीय टीम के लिए बहुत बड़ी राहत की भी बात है, इससे भारतीय टीम याद रखेगी। लेकिन इस मैच को पूरी दुनिया की इस पे नजर है और इस पिच पे जरूर बात होगी, और मुझे लगता है कि आईसीसी इसको खराब पिच डिक्लेयर जरूर करेगा।
और बहुत इंटरेस्टिंग है कि ये शॉर्टेस्ट टेस्ट रहा विमल।
बिल्कुल, आप देखिए 1877 में पहला टेस्ट मैच हुआ था और 14.3 ओवर में जीतना था दूसरी पारी में भारत को, अगर वो होता तो सबसे छोटा हो जाता। भारतीय बल्लेबाजों ने एप्लीकेशन दिखाया है, क्योंकि आप पहले मैच में जिस तरीके से आ रहे थे, ना गेंदबाजी चली, ना बल्लेबाजी, ना फील्डिंग आपकी अच्छी थी। इस पूरे मैच में एक केएल राहुल ने एक एडन मार्करम का एक कैच जरूर ड्रॉप किया था, लेकिन इसके अलावा ओवरऑल फील्डिंग, बैटिंग, बॉलिंग, वहां पे आपने अपना जो है जलवा दिखाया है। जिस तरह की पहली पारी में भी आप देखें हमारे सात बल्लेबाज जीरो पे आए हैं, छह आखिरी जो छह विकेट है एक सौ तिरपन पे गिरे, तो पिच बहुत ही डिफिकल्ट थी।
जी।
एक अगर लेंथ किसी भी गेंदबाज को मिल गई तो उसके बाद बल्लेबाजों के लिए खेलना मुश्किल हो रहा था। इसके बावजूद भारतीय बल्लेबाजों ने, भारतीय गेंदबाजों ने और जो टीम ने जो दिखाया है, हौसला, जज्बा जो दिखाया है, उसका नतीजा निकला है। आप जैसे बता रही हैं क्रिकेट के इतिहास में मतलब अगर डेढ़ करीब ढाई हजार टेस्ट मैच हो चुके हैं, उसमें सबसे छोटा है और पिच की वजह से सबसे छोटा हो रहा है, तो जाहिर तौर पे पिच पे सवाल उठेंगे, पिच विलन है। लेकिन इस विलन पिच पे भी भारतीय बल्लेबाजों ने, भारतीय गेंदबाजों ने जिस तरह का प्रदर्शन किया, खासकर मोहम्मद सिराज की तारीफ करनी होगी। पहले मैच में सचिन तेंदुलकर कह रहे थे सिर्फ पिच असिस्ट नहीं कर रहा था, पिच पे जो लेंथ होती है, जहां पे आपका कंट्रोल होता है बॉलर का, वो एक पेसर का जो लेंथ को उन्होंने मेंटेन किए रखा, एक लाइन पे बल्लेबाजों को टेस्ट करते रहे, वो बहुत बड़ी काबिलियत की भी बात है। मतलब गेंदबाजों से आपको श्रेय हटा नहीं सकते इसमें। दोनों ही इनिंग में मोहम्मद सिराज और बुमराह ने कमाल की गेंदबाजी की। उनके पास और भी बढ़िया गेंदबाज माने जाते हैं कगिसो रबादा, लेकिन अपनी ही पिच पे वो कारनामा नहीं कर सके जो भारतीय गेंदबाजों ने किया। तो जाहिर तौर पे भारतीय गेंदबाजों की, भारतीय टीम की तारीफ करनी पड़ेगी। और राहत की बात यह भी कि अब तक सीरीज में ऐसा कभी नहीं हुआ जब से इंडिया साउथ अफ्रीका से खेल रहा है कि वहां जाके कोई आ, मतलब आ, पूरी तरह से क्लीन स्वीप में हम हारे। पहली मैच के हार के बाद हमें लग रहा था कि कहीं क्लीन स्वीप ना हो जाए, टू जीरो से हम ना हार जाए, और बहुत तरह की आ, एक जो माइंड गेम्स भी शुरू हो गया था।
जी।
लेकिन भारतीय टीम ने जबरदस्त वापसी की है और भारतीय टीम इस जीत को लंबे समय तक भारतीय फैंस इसको याद रखेंगे।
टेस्ट इतिहास का सबसे छोटा टेस्ट भी कहा जा रहा है। भारत की शानदार एक तरह से जीत रही और सीरीज बराबर हो गई। धन्यवाद आपका विमल।